Yes sir, very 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 welcome to all of you. आज हम लोग बात करने वाले हैं CA final and CMA final November 23 and December 23 attempt की। आप सभी जानते हैं अब अटेम्प्ट बहुत पास आ चुका है और इस टाइम पे आपको चाहिए crux analysis, that is ABC analysis. हर बार एग्जाम से पहले हम लोग एबीसी एनालिसिस देते हैं और उसमें से बहुत कुछ आता भी है। इस बार हमने फाइनल वालों के लिए बहुत बड़ा बेनिफिट क्रिएट किया था, दैट इज पूरा का पूरा यूट्यूब के ऊपर फास्ट ट्रैक फ्री डाला हुआ है। 40 लेक्चर के अंदर में आपका सब कुछ कवर हो जाएगा। अगर आपको स्पेसिफिक टॉपिक पढ़ने हैं तो वो भी आपके लिए कवर किए गए हैं। अब क्या किया जा सकता है इस टाइम पे एबीसी एनालिसिस मोटे मोटे तौर पे पेपर में क्या क्या आने वाला है मैं आपको वो बता देता हूं, राइट। तो CA final CMA final वाले अपने दोस्तों के साथ फटाफट शेयर कीजिएगा। सबसे पहले इस एनालिसिस को मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूं, एक डीटी से क्या क्या मेरे को इंपॉर्टेंट लग रहा है और इंटरनेशनल टैक्स से मेरे को क्या क्या इंपॉर्टेंट लग रहा है। आप सभी को एक बात बहुत आसानी से मैं बता दूं, देखिए पढ़ना सब कुछ है, ये कोई एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है कि यही आएगा, बट हाँ मोटे मोटे तौर पे अब तक ये आता रहा है तो ये आपका एक इंपॉर्टेंट लिस्ट है। जो सीए इंटर वाले बच्चे हैं उनके लिए ये अलग से आएगा, तो कृपया इसको ना देखें, प्लीज ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले डीटी की अगर मैं बात करूं, डीटी एंड इंटरनेशनल टैक्स मिला के बहुत सारे टॉपिक है, पर डीटी में मैं यहाँ पे कुछ टॉपिक और उसके अंदर के कुछ सब टॉपिक मैं आपको बता दूं जो जो आ सकते हैं। सबसे पहले डीटी के अंदर में क्या आएगा, बेसिक एंड अल्टरनेटिव टैक्स, ये तो कंफर्म आना है। आपको एक या मल्टीपल क्वेश्चन ऐसे मिल सकते हैं जो आपको as per old scheme and as per new scheme दोनों निकालने पड़े। याद रखिए कुछ बातें मैं आपको सभी बता दूं, आपके लिए प्रीवियस ईयर 22-23 है, असेसमेंट ईयर 23-24 है। आपके लिए फाइनेंस एक्ट जो है वो 22 का एप्लीकेबल है for November and December attempt. आपके लिए ऑल्टरनेटिव टैक्स स्कीम मैंडेटरी नहीं था, ऑप्शनल था, यस और नो, तो इस बात को बिल्कुल याद रखिएगा। अच्छा जी, <clears throat> बेसिक एंड अल्टरनेटिव टैक्स में आपको क्या क्या आ सकता है सर? सर टैक्स कलेक्शन आपको पूछा जा सकता है, सरचार्ज आपको पूछा जा सकता है, रिबेट का कंसेप्ट पूछा जा सकता है, क्योंकि अगले फाइनेंस एक्ट के अंदर में ये सब बदल रहा है। एंड नेक्स्ट आपको 115 BAC and BAB पे क्वेश्चन आ सकता है, मुझे ऐसा लगता है। यस, इसके बाद मैं आता हूं नेक्स्ट टॉपिक पे जिससे मुझे लगता है कि 100% आपको एक क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, वो है आरओआई। आरओआई में एक नया कंसेप्ट था अपडेटेड रिटर्न, तो इस अपडेटेड रिटर्न को देख करके जाइएगा, अपडेटेड रिटर्न वाले कंसेप्ट को देख के जाइएगा। एंड साथ साथ में पैन रिलेटेड अपडेट आए हुए हैं तो पैन को देख करके जाइएगा। हमने फास्ट ट्रैक में भी कवर किया है, रेगुलर लेक्चर में भी कवर किया है, तो इन दोनों को देख करके जाइएगा। यस, इसके बाद मैं आता हूं मैं असेसमेंट प्रोसीजर में। देखिए असेसमेंट प्रोसीजर एक बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये तीन आपको कंफर्म देख करके जाने हैं। 142 2A स्पेशल ऑडिट आपको देख करके जाना है, 147 से 153 रीअसेसमेंट देख करके जाना है, क्योंकि रीअसेसमेंट के अंदर में क्या थे बेटा, अमेंडमेंट्स थे। एंड 144 बेस्ट जजमेंट असेसमेंट आपको देख करके जाना है। यस, एक बार का आप रेगुलर असेसमेंट को बाजू रख सकते हो, राइट, 142 वाले प्रोविजंस को बाजू रख सकते हो। असेसमेंट्स के अंदर में ये तीन आपको देख के ही जाने हैं, ये बात मैं आपको बता दूं 100% इसमें से मेरे को लगता है क्वेश्चन आएगा ही आएगा।
इसमें मैंने 153 भी कवर किया है, मतलब time limits to complete the assessment भी मैंने कवर किया हुआ है, वो भी आपको क्या करना है मालिक, देख के जाना है। फिर आता है next topic search and seizure. Search and seizure के अंदर में आप दो चीजें देख के जाएंगे जिसमें बहुत फ्रीक्वेंट क्वेश्चन आता है। पहला है मालिक release of asset. Search and seizure के बाद जो रिलीज ऑफ असेट वाला पॉइंट है वो आपको देख करके जाना है, और दूसरा 133 है सर्वे वाला पॉइंट आपको देख करके जाना है। ये दो चीजें सर्च के अंदर में देख के जाइएगा। इसके अलावा जो थ्योरी में एक क्वेश्चन पूछता है वो है सेक्शन 131। 131 आपको बहुत बार पूछा जाता है, समन से रिलेटेड प्रोविजन है, तो आप 131 भी देख के जाइएगा। ये तीन चीजें आपको सर्च एंड सीजर में देख के ही जानी है। देखिए एग्जाम से पहले ये एबीसी एनालिसिस का ऑब्जेक्टिव क्या होता है? एग्जाम से पहले इस एबीसी एनालिसिस का ऑब्जेक्टिव ये होता है कि भैया हाँ, कुछ कुछ टॉपिक में से जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं ये तो हम कर ही लें, यस और नो। तो ये एग्जाम से बिल्कुल पहले आपको नहीं छोड़ना है। नेक्स्ट आता है appeal and revision. Appeal and revision के अंदर में अगर आप देखेंगे, मैंने इस बार पूरा कवर नहीं किया, लेकिन हाँ मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट कवर किया, जिसमें से पहला आता है आईटीएटी रिलेटेड। देखिए अपील में चार अपील है, CIT, ITAT, high court and supreme court. We all know high court and supreme court के अंदर में आपको इतना प्रोसेस नहीं दिया है जितना आपको सीआईटी एंड आईटीएटी दिया हुआ है। तो देखिए मेरा एनालिसिस ये कहता है कि भैया आईटीएटी इस बार आ सकता है, सीआईटी से रिलेटेड नहीं, आईटीएटी से रिलेटेड प्रोविजन आप सारे के सारे पढ़ के जाइएगा, स्पेशली पावर अंडर सेक्शन 254 वो पढ़ के जाइएगा। नेक्स्ट है हाई कोर्ट के पावर। You know, uh, ये जो क्वेश्चन है, हाई कोर्ट रिकॉल कर सकता है क्या, रिव्यू कर सकता है क्या, and what are the substantial question of law, ये तीन ही क्वेश्चन है जो आज तक के हाई कोर्ट से रिलेटेड आए हैं, तो ये एक बार पूछ करके जाइएगा। और अपील और रिवीजन में एक चीज जिसके ऊपर बहुत फ्रीक्वेंट क्वेश्चन आता है वो आता है doctrine of partial merger and total merger. तो doctrine of partial merger and total merger के क्वेश्चन आपको देख के जाइएगा। अपील एंड रिविजन में इसके अलावा कुछ भी आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा। फिर आते हैं एक टॉपिक जो बिल्कुल आएगा ही आएगा, वो है पीजीबीपी। पीजीबीपी के अंदर के इंपॉर्टेंट सेक्शन जो मेरे को लग रहे हैं, देखिए टोटल इनकम का तो आना ही आना है क्वेश्चन, ठीक है, लेकिन पीजीबीपी में ये सेक्शन इंपॉर्टेंट है जिसमें ओवरऑल आपका पेपर बेस्ड हो सकता है। पहला depreciation and additional depreciation. Final level पे अब ये आपसे एक्सपेक्टेड है कि आप यू नो 115 बीएससी वाले एडजस्टमेंट्स को समझे। तो हो सकता है आपको कोई ऐसा क्वेश्चन दे दे जहां पे आपको ये टेस्ट किया जाए कि भैया डेप्रीसिएशन तो आपको मिलेगा ही ओल्ड एंड न्यू स्कीम के अंदर में, लेकिन एडिशनल डेप्रीसिएशन न्यू स्कीम के अंदर में नहीं मिलता। तो इसके ऊपर बेस्ड एक आपको क्वेश्चन कंबाइन करके दिया जा सकता है टू टेस्ट योर नॉलेज। दूसरा, you know again scientific research पे आपको एक क्वेश्चन बेस्ड हो सकता है, again with the same provision कि अगर हम 115 B A C B A B A B opt करें तो ये बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा। फिर 35 एडी स्पेसिफाइड बिजनेस, इसके ऊपर तो इंडिपेंडेंट क्वेश्चन आता ही आता है आपको। 44 AB tax audit related provision, इसके ऊपर you know आपको मेरे को लगता है कि क्वेश्चन आएगा आपको प्रैक्टिकल। फिर आता है आपका presumptive income 44 AD AE ADA। Specifically मेरे को ऐसा लगता है एडीए के ऊपर क्वेश्चन या 44 एई के ऊपर इस बार क्वेश्चन बनता है। यस। फिर आता है 37(1), आपको अलाउ डिसअलाउ वाले प्रोविजन आ जाएंगे। इसके साथ साथ 40A, 40A, 40A2, 40A3, 40A7, वो तो स्पेसिफिक प्रोविजन है, वो आना ही आना है आपको। एंड देन आईसीडीएस की अगर बात करूं तो मैं इस बार एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं आईसीडीएस 2, आईसीडीएस 9, आईसीडीएस 10। तो ये तीन आईसीडीएस मुझे ऐसा लगता है कि आपको आ सकते हैं। तो आईसीडीएस में भरपूर मत पढ़ के चल जाना, ये तीन आईसीडीएस तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं, ठीक है।
इसके बाद आता है कैपिटल गेन। कैपिटल गेन की अगर मैं बात करूं तो मुझे इस बार लगता है कि आपको जो टोटल इनकम का क्वेश्चन आएगा वो पीजीबीपी से ना होकर के capital gain plus deduction plus you know advance tax जैसे कोई प्रोविजन को मिक्स कर देगा। अगर मैं कैपिटल गेन की बात करूं, हम सब जानते हैं नॉर्मल कैपिटल गेन का कंप्यूटेशन, यस। अच्छा, आप लोगों को जो कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स है दैट इज 331, याद है ना मालिक। अच्छा, इसके बाद कैपिटल गेन की अगर मैं बात करूं तो इंडेक्सेशन कैपिटल गेन ये वो कंप्यूटेशन में उसके ऊपर बात नहीं कर रहा हूं, वो बाय डिफॉल्ट में आपको आता होगा, इंटर से आता होगा। 45 2 that is conversion of stock in trade into capital, sorry capital asset into stock in trade वाला प्रोविजन वो आपको पूछा जाएगा। डिसोल्यूशन रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फर्म 45 4 9 भी मुझे लगता है ये उनके हिस्ट लिस्ट में होना चाहिए, ये तो आपको पूछेगा ही पूछेगा। 45 5 आपका you know re registry of agreement, you know जिसके अंदर में हम लोग ओल्ड बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करके न्यू बिल्डिंग के ऊपर फोकस करते हैं एंड इससे रिलेटेड जो टीडीएस प्रोविजन है, ऐसा एक कंबाइंड क्वेश्चन आपको आ सकता है। एग्जम्पशन के मामले में 54, 54 EC एंड 54 GB मुझे लगता है इस बार पूछा जा सकता है। आईएफएससी रिलेटेड कैपिटल गेन के प्रोविजन पढ़ के जाइएगा। देखिए आईएफएससी रिलेटेड अपडेट्स बहुत सारे आ रहे हैं, लेकिन मेरे दोस्त ऐसा है कि आईएफएससी रिलेटेड क्वेश्चन अभी पूछा नहीं गया है, पर मुझे लगता है ये जो अटेम्प्ट है इसके अंदर में आपको आईएफएससी रिलेटेड प्रोविजन आने ही चाहिए, क्योंकि अब ये हाई टाइम है कि आपको उसके ऊपर क्वेश्चन पूछे जाए, क्योंकि पिछले तीन अटेम्प्ट से क्या किया जा रहा है, तीन अटेम्प्ट से हर फाइनेंस एक्ट के अंदर में आईएफएससी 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 अपडेट तो हो रहा है, लेकिन इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आया है। तो मुझे लगता है आईएफएससी अपडेट एक बार देख करके जाना। फिर आता है 112 ए, ये तो मतलब स्पेशल हॉट लिस्ट है 112 ए वाला। इसमें इस बार आपको टेस्ट किया जा सकता है कि बताइए हमने एसटीटी पेड नहीं किया इन इन फॉलोइंग ट्रांजैक्शंस के अंदर में, क्या तो भी हमें 112 ए का बेनिफिट मिलेगा क्या? तो इस बेसिस पे आपको टेस्ट किया जा सकता है। And we all know NR में भी काम आने वाला है फर्स्ट प्रोविजो टू सेक्शन 48, जहां पे हम नॉन रेसिडेंट के लिए कैपिटल गेन कंप्यूटेशन करते हैं। यस, इसके अलावा you know हर बार एक चीज आती है वो होता है 50 बी स्लम सेल, लेकिन slum sale you know past examinations में पूछा गया है इसलिए, बट फिर भी पढ़ के जाइएगा, मतलब as compare to the normal provisions 50 B अगर आप पढ़ के जाओगे तो आपको ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो 50 बी भी मैं इस लिस्ट में ऐड कर रहा हूं, दैट इज स्लम सेल, वहां पे भी हम ऐड कर रहे हैं। एंड एक और लास्ट पॉइंट 51 फॉरफीचर ऑफ एडवांस, तो फॉरफीचर ऑफ एडवांस वाला जो पॉइंट है वो भी आप क्या करेंगे मालिक, पढ़ के जाएंगे। यस और नो? अच्छा जी सर, यस। इसके आगे आता हूं मैं चैरिटेबल ट्रस्ट के ऊपर। We all know charitable trust, yes, PCRT, you know religious and charitable trust जो होता है ये टॉपिक। अब ये जो टॉपिक है ना मालिक, ये आपको हर अटेम्प्ट के अंदर में पूछा जाता ही जाता है। इसमें से दो तीन प्रॉब्लम आपने एक बार बड़े वाले सॉल्व कर लेना, जिसमें एनोनिमस डोनेशन वाला भी कंसेप्ट हो, right, anonymous donation and voluntary contribution and corpus donation वाला कंसेप्ट हो, वो आपने एक बार देख लेना। तो इसी के लिए मैं तीन चीजें आपको बता रहा हूं जो मुझे लगती है बड़े प्रॉब्लम तो आप देखोगे देखोगे उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन इस बार मेरे को ऐसा लगता है फोकस तीन जगह पे हो सकता है। पहला है ट्वेल्व ए बी, ट्वेल्व ए बी के अंदर में नया एप्लीकेशन एंड टाइम लिमिट लिखा हुआ है, राइट। ये प्रोविजंस आ तो गई लेकिन इसके ऊपर अब तक क्वेश्चन नहीं आए हैं, तो मेरे को ऐसा लगता है कि आपको इस बार इधर टेस्ट किया जा सकता है। दूसरा एग्जिट टैक्स।
एग्जिट टैक्स के ऊपर आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है एंड एनोनमस डोनेशन में टैक्स कैलकुलेशन, ये वही वाला पॉइंट है। नॉर्मल के साथ साथ एनोनमस डोनेशन का एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कंबाइंड वाला, और आपको क्या निकाला जाएगा, आपको बोला जाएगा कि भैया चैरिटेबल ट्रस्ट की इनकम निकालो। तो ये वो पॉइंट है जहां मेरे को लगता है क्वेश्चन आ सकता है। One another thing is MAT and AMT. पिछले दो तीन अटेम्प्ट से ना मैट और एएमटी के ऊपर यू नो सवाल नहीं पूछे गए हैं, तो मुझे लगता है मैट और एएमटी पे सवाल पूछेगा और इस बार शायद इसको आईएफएससी के साथ मिक्स करके पूछ ले, शायद इसको आईएफएससी प्रोविजन के साथ मिक्स करके पूछ ले। तो मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूं इस बार मैट के ऊपर एटलीस्ट एक क्वेश्चन आपको आना ही चाहिए, क्योंकि ये आया नहीं है बहुत दिनों से, तो मुझे ऐसा लगता है कि आ जाना चाहिए। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं interest and penalty, interest and penalty ये टॉपिक बनता ही है, चार से छह मार्क के बीच में ये आएगा ही आएगा। 234 बी और सी की पेनल्टी देख करके जाना, अंडर रिपोर्टिंग मिस रिपोर्टिंग का 270 ए देख करके जाना, और प्रोसिक्यूशन में सिर्फ दो देख के जाना, 276 276 सीसी, ये दो प्रोसिक्यूशन बहुत फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं, तो ये आपको देख करके जाना ही जाना है। तो इंटरेस्ट एंड पेनल्टी के अंदर में ये तीन चीज आप देख करके ही जाएंगे। यस, इसके अलावा इसके अलावा इंटरनेशनल टैक्स से रिलेटेड पेनल्टी आपको देख करके जानी है, specially when it related to TP. मतलब अगर आपने रिपोर्ट नहीं सबमिट करी, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन शो नहीं किया, तो वो वाले जो टीपी रिलेटेड पेनल्टी है ना, वो आप लोगों ने देख करके जाना है, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट आता हूं मैं डिडक्शन के ऊपर। डिडक्शन के ऊपर मुझे ऐसा लगता है कि इतने स्पेसिफिक प्रोविजंस आपको डिडक्शंस के ऊपर बहुत फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं, पूछे जा सकते हैं। यस, पहला एटी जे जे ए ए ये आपको पूछा जा सकता है, eighty D, eighty C, eighty C C D, eighty G, ये बहुत फ्रीक्वेंट पॉइंट है जो पूछे जाते हैं और ये इस बार भी आपको क्या किए जा सकते हैं, पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा एक और ऐड कर रहा हूं eighty E E B, that is electrical vehicle. So electrical vehicle से रिलेटेड डिडक्शन आपको आ सकता है, ये आपने पढ़ के जाना है। यस, यूलिप एंड एलआईपी, देखिए क्या हो गया है, यूलिप रिलेटेड टैक्सेशन आ चुके हैं, इससे रिलेटेड सर्कुलर आ चुकी है, प्रॉब्लम्स भी आपको दिए जा चुके हैं, राइट। और एलआईपी, मुझे ऐसा लगता है इस बार आपको एक क्वेश्चन इसके ऊपर आ सकता है, या तो यूलिप पे आएगा या तो एलआईपी पे आएगा, पर मेरे को लगता है आएगा जरूर मालिक। यस, क्योंकि इससे रिलेटेड अमेंडमेंट आ चुके हैं और एग्जामिनर के पास ये हॉट टॉपिक है, आपके ऊपर कुछ पूछ सकता है। यस, तो यू नो ये टॉपिक वो टॉपिक है जो आपको बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना है, यूलिप एंड एलआईपी वाला टॉपिक ये आप पढ़ के जाएंगे। नेक्स्ट आता है taxation of gift and dividend. Gift के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि कोविड रिलेटेड अमेंडमेंट था, तो कोविड रिलेटेड अमेंडमेंट के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। एंड डिविडेंड के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, वो भी डीम्ड डिविडेंड 222E। तो डिविडेंड में हम डीम्ड डिविडेंड वाले पॉइंट के ऊपर फोकस करेंगे, डीम्ड डिविडेंड वाले पॉइंट के ऊपर आपको क्वेश्चन आ सकता है। हॉट टॉपिक जो एग्जामिनर बिल्कुल पूछने के पूरे चांसेस है, जिससे रिलेटेड टीडीएस प्रोविजन भी आई हुई है, वो है वीडीए वर्चुअल डिजिटल एसेट्स। हमने पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ा हुआ है इसके ऊपर, तो वीडीए आप पढ़ के जाएंगे, वीडीए आप पढ़ के जाएंगे, वीडीए के स्पेशल टैक्स रेट्स पढ़ के जाएंगे एंड इससे रिलेटेड टीडीएस प्रोविजन का हमने इंटरलिंकिंग पढ़ा हुआ है ऑलरेडी, तो वो आप पढ़ के जाएंगे। तो वीडीए के ऊपर आपको क्वेश्चन आ सकता है। अगर मैं टीडीएस टीसीएस की बात करूं, अगर मैं टीडीएस टीसीएस की बात करूं तो वो जनरल सेक्शन जो सी एच आई जे वो तो है, वो तो इंपॉर्टेंट है ही। यस, उसके अलावा उसके प्रायोरिटी पे आप रादर ये रखें M N O P Q R S, yes M N O P Q R S, ये सारे के सारे।
आपके इंपॉर्टेंट है, पहली प्रायोरिटी पे ये पढ़िएगा, फिर C H I I A पढ़िएगा। एंड 206 की अगर मैं बात करूं, दैट इज टीसीएस की अगर मैं बात करूं तो लास्ट तीन I F I G I H, ये लास्ट तीन के आपको पढ़ के जाने हैं, ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। And you know assessment of various entities जो है, असेसमेंट ऑफ वेरियस एंटिटीज जो है, जिसमें एचयूएफ आता है, फर्म आता है, एओपीबीओ आता है, यू नो बिजनेस ट्रस्ट आता है, ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड आता है, सिक्योरिटाइजेशन फंड आता है, कोऑपरेटिव टैक्सेशन आता है, इन सभी की अगर मैं बात करूँ ना तो मुझे लगता है इस बार आपको क्वेश्चन AIFs पे आना चाहिए, ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड्स पे आना चाहिए, क्योंकि ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आया है, पर टॉपिक आपको बहुत दिन से पड़ा हुआ है। तो ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड जो है इसको एक बार पढ़ के जाइएगा। इसके ऑल्टरनेटिव में अगर आपको एक और प्रिपेयर करना है तो मुझे लगता है बीटी, बिजनेस ट्रस्ट, क्योंकि देखो लास्ट दो अटेम्प्ट की अगर मैं बात करूं, इन्वेस्टमेंट फंड पे क्वेश्चन था, सिक्योरिटाइजेशन फंड पे क्वेश्चन था, लेकिन बीटी को काफी टाइम हो चुका है, तो बीटी रिलेटेड प्रोविजन भी आपको आ सकता है। तो अगर स्पेशल में कुछ पढ़ना है, you know AIF and BT आप पढ़ के जा सकते हैं। तो मुझे लगता है डीटी से मोस्टली आपको इतने टॉपिक कवर किए जा सकते हैं। देख मैं आपको फिर एक बार बता दूं, देखो पढ़ना सब कुछ है, ये टॉपिक से सबसे ज्यादा पूछा जा सकता है, मुझे इसके ऐसे चांसेस लगते हैं। यस, और देखो एक बात समझना, अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं और स्पेसिफिकली कुछ टॉपिक में आपको अगर दिक्कत आ रही है तो मैं आपको बोलूंगा पूरा फास्ट ट्रैक यूट्यूब के ऊपर CA VIJAY SARDA चैनल पे प्लेलिस्ट में जाइए, आपके पास पूरा का पूरा अवेलेबल है, वहां से आप लोग देख सकते हैं। एंड थैंक यू इंडिया इतने अच्छे रिस्पॉन्स के लिए। फाइनली हमारे को बुक आउट ऑफ स्टॉक करनी पड़ी क्योंकि यू नो अब एग्जाम का बहुत करीब पीरियड आ चुका है, फिर डिलीवरी रिलेटेड इशू आए और आप तकलीफ में आए, हमने वो बिल्कुल कम कर दिया है, बंदी कर दिया है। अब आता हूं मैं इंटरनेशनल टैक्स के ऊपर। इंटरनेशनल टैक्स में क्या क्या पूछा जा सकता है, जरा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। यहां पे मैं सीएमए वालों के लिए एक पार्ट थोड़ा सा अलग कर दूंगा, प्लीज ध्यान से सुनना। सबसे पहले आता है रेसिडेंशियल स्टेटस। ये एनआर टैक्सेशन का टॉपिक है, लेकिन इसमें से चार चीजें इंपॉर्टेंट है। पहला section 661A, residential status of individual and deemed resident concept, ये इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 9 के चार कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है। पहला है बिजनेस कनेक्शन। बिजनेस कनेक्शन में मुझे लग रहा है सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस पे क्वेश्चन आ सकता है, मतलब बिजनेस कंसेप्ट, बिजनेस कनेक्शन में भी सिग्निफिकेंट इकोनॉमिक प्रेजेंस के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। फिर आता है इंटरेस्ट, फिर आता है पेनल्टी, सॉरी इंटरेस्ट बोल रहा हूं मैं, पहला आता है इंटरेस्ट, दूसरा आता है रॉयल्टी, तीसरा आता है एफटीएस। तो सेक्शन 9 के अंदर में चार चीजें, business connection, interest, royalty, FTS, इसके ऊपर आपको क्वेश्चन बन सकता है। फिर आता है एनआर टैक्सेशन। देखिए एनआर टैक्सेशन के अंदर में बहुत सारी चीजें हैं, 115 एडी, एसीए, एसी, ऐसे बहुत सारी चीजें हैं। मुझे लगता है जिसपे फेयरली क्वेश्चन बन सकता है, पहला 115 ए विथ टीडीएस एस्पेक्ट, इस पे भी इंटरेस्ट वाला पार्ट आपको पूछा जा सकता है। यस। दूसरा है 115 डबल बी, यस, जो विनिंग फ्रॉम कैजुअल एक्टिविटी है। 115 BBA नॉन रेसिडेंट स्पोर्ट्समैन से रिलेटेड जो प्रोविजन है, एंड।
1023 FE से रिलेटेड आपको पूछा जा सकता है। तो मुझे लगता है नॉन रेसिडेंट के अंदर में फेयरली इतना तो आपको पढ़ के जाना ही जाना है। इसके अलावा पीजीबीपी कंप्यूटेशन की अगर मैं बात करूं तो आपको शिपिंग रिलेटेड पूछा जा सकता है या तो एयरक्राफ्ट रिलेटेड पूछा जा सकता है, यस, कंप्यूटेशन में। और आपको पता होगा एक एग्जम्पशन दिया गया था lease rent of aircraft, lease rent of aircraft, इससे आपको क्या है, एग्जम्पशन है, अगर वो आईएफएससी यूनिट वगैरह से आ रहा है तो। तो ये एग्जम्पशन आपको क्या करना है, पढ़ के जाना है। आपके आपकी बुक के अंदर में ऑलरेडी दिया है, चार्ट्स के अंदर मैंने दे रखा है, फास्ट ट्रैक बुक के अंदर में दे रखा है। इतनी चीजें आपको इंटरनेशनल टैक्स में पढ़ के जानी है। फिर आता हूं मैं टीपी के ऊपर, दैट इज ट्रांसफर प्राइसिंग के ऊपर। ट्रांसफर प्राइसिंग के ऊपर अगर हम देखें, सबसे पहले टीपी कैलकुलेशंस के ऊपर आ जाते हैं। टीपी कैलकुलेशन आपको एक क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है, इसमें भी आपको कॉस्ट प्लस मेथड एक्सपेक्टेड है। यस, पहला कॉस्ट प्लस मेथड एक्सपेक्टेड है। फिर आपको दूसरा आता है, दूसरा जो मेथड आपको एक्सपेक्टेड है वो है you know CUP method, comparable uncontrolled price method, ये आपको पूछा जा सकता है। रीसेल प्राइस मेथड भी आपको क्या किया जा सकता है, पूछा जा सकता है। तो टीपी कैलकुलेशन में मैं तीन एक्सपेक्टेशन रख रहा हूं, उसमें भी मेरा पहला एक्सपेक्टेशन कॉस्ट प्लस मेथड के ऊपर है। दूसरा एपीए रिलेटेड प्रोविजन आपको पूछी जा सकती है, advance pricing agreement related provision आपको पूछी जा सकती है। सेकेंडरी एडजस्टमेंट से रिलेटेड आपको थ्योरी पार्ट आ सकता है, तो वो एक बार देख लीजिएगा। फिर टीपी के अंदर में 94B इंटरेस्ट के ऊपर मैक्सिमम लिमिट है, वो पूछा जा सकता है, या तो NJA non juridical area, yes, इसके ऊपर आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अगर हम किसी को नॉन जुरिडिकल बना देते हैं या you know इनके साथ कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो क्या होगा, जो TDS highest rate 30% and all provision जो है वो यहाँ पे हम कर सकते हैं। तो एनजेए रिलेटेड आपको प्रोविजन आ सकती है। फिर आता है एमटीसी, मॉडल टैक्स कन्वेंशन। मुझे लग रहा है मॉडल टैक्स कन्वेंशन पे क्वेश्चन आएगा rather than interpretation of tax law. इस बार एमटीसी पे क्वेश्चन आना चाहिए। Advance salary and settlement, advance ruling, advance ruling and settlement commission आपको पूछा जा सकता है, क्योंकि ये दोनों भी बिल्कुल नए हैं। बोर्ड ऑफ एडवांस रूलिंग भी बिल्कुल नया है एंड सेटलमेंट कमीशन रिलेटेड भी नए प्रोविजंस आए हुए हैं। तो आपने ये दोनों भी चैप्टर पढ़ करके जाना, आपको ये दो इंटरनेशनल टैक्स के अंदर में पूछे जा सकते हैं। फिर आता है इक्वलाइजेशन लेवी। इक्वलाइजेशन लेवी के अंदर में दो पार्ट थे, एक था इक्वलाइजेशन लेवी एडवर्टीजमेंट के लिए और एक था ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन। मुझे लगता है ई कॉमर्स से रिलेटेड आपको प्रोविजन पूछी जा सकती है एंड इक्वलाइजेशन लेवी की पेनल्टी आज तक पूछी नहीं गई है, तो ये एक फोकस करिएगा, इक्वलाइजेशन लेवल की, इक्वलाइजेशन लेवी की पेनल्टी आप पढ़ के जाएंगे, तो ये आपको इक्वलाइजेशन लेवी में पढ़ना है। एंड लास्ट आता हूं मैं मॉडल टैक्स कन्वेंशन के ऊपर। मॉडल टैक्स कन्वेंशन के ऊपर आपको एक क्वेश्चन आ सकता है जो खैर मैंने यहाँ पे भी कवर किया हुआ है, राइट। अच्छा, अब ध्यान से सुनिए, ये सिर्फ सीएमए वालों के लिए मैं बता रहा हूँ। सीएमए वालों के लिए आपको एक सेपरेट प्रोविजन आता है, एक आता है ब्लैक मनी। यस, तो आपको ब्लैक मनी के ऊपर एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन करके जाना है। ब्लैक मनी के ऊपर प्रैक्टिकल क्वेश्चन आप लोग करके जाएंगे, ये आपको पूछा जा सकता है, यस और नो। और प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी कैसा, वैल्यूएशन रिलेटेड पॉइंट, वो आपको पूछा जा सकता है, यस।
तो मुझे लगता है मोटे-मोटे तौर पे आपका जो डीटी एंड इंटरनेशनल टैक्स का पेपर बनेगा वो इस बेसिस पे होना चाहिए। हालांकि मैं जानता हूं आप एक फाइनल के स्टूडेंट हैं और सब कुछ प्रिपेयर करके जाएंगे और ये होना भी चाहिए। एक बात याद रखिएगा, ये लास्ट सीढ़ी है, लोग सपना देखते हैं फाइनल में पहुंचने का और आप उस जगह पे ऑलरेडी है। ये सपने को बरकरार रखिएगा और कई लोगों के लिए इंस्पिरेशन बनिएगा। आपका ज्यादा टाइम और वेस्ट नहीं करूंगा, ये अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। Bye bye and take care, all the best from my side, take care.